Hello everybody, welcome to Quant Study. मैं मुजस्सिम अख्तर आपका JKSSB CLASS IV के लिए इंग्लिश का पोर्शन कवर करवा रहा था। ऑलरेडी मैंने articles, synonyms, antonyms, prepositions, verbs, determiners, spellings complete करवा दिया है। आज हम, अ, ये वाला पार्ट रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कवर करेंगे और इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे, बाकी प्रैक्टिस तो आपको खुद करनी होती है, लेकिन मैं आपको पूरा बताऊंगा कि आपको कैसे लिखना है, कैसे करना है, मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को कैसे पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर्स कैसे निकालने हैं और शॉर्ट में आपको कैसे करना है, पूरा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको पूरा पता चले कि आपको कैसे रीडिंग कंप्रीहेंशन अटैम्प्ट करना है। सो लेट्स स्टार्ट। अच्छा देखो, यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चंस हैं, ये आपको नोट डाउन करने हैं। आप ये नोट डाउन कर लीजिए, आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं तब तक मैं, अ, मतलब उसके बाद आप रिज्यूम करके यहाँ पर आ जाएं। तो हम यहाँ पे पैसेज पढ़ने वाले हैं। Read the passage and answer the questions that follows. देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं, आप क्या करो, आप पहले क्वेश्चंस ही पढ़ो, क्योंकि आपको क्या हो जाएगा, आपको ईजी हो जाएगा बाद में आंसर्स ढूंढना। कैसे? क्योंकि आपको जो जैसे ही ये वर्ड, ये वर्ड आपको याद होगा कि हमने क्या पढ़ा था पहले इसमें, तो ये वर्ड आपको कहीं दिख, मतलब मिला वर्ड या कोई सेंटेंस होगा, जो भी होगा, आपको जैसे ही पैसेज में मिला इनमें से कुछ, तो आपने, अ, ट्राई करना है वो, मतलब वो ही करेक्ट हो सकता है क्या, तो इस तरह से। ठीक है, शुरू करते हैं हम। पहला क्या है, the author is describing a river cruise. Option A है रिवर क्रूज, है ना। ऑप्शन बी है a walking tour, option C है a trekking, a trekking expedition and option D है अ ट्रेन जर्नी। उसके बाद 48 जो क्वेश्चन है, मतलब इस हिसाब से क्वेश्चन नंबर 2 बोल सकते हैं हम इसको। The author did not make arrangements in advance for his last night because he, option A, had no one to please but himself. Option B, he expected the innkeeper to give him a room. Option C, found no difficulty anywhere in finding accommodation. And option D, did not plan his trip very well. अब देखते हैं कि मतलब इस तरह से कुछ हमें मिलता है क्या पैसेज में, हम वो देख लेते हैं। About eight o'clock in the evening, मैं उनके लिए करा रहा हूँ मतलब जिनको इंग्लिश भी नहीं आती, मतलब इंग्लिश जो है समझ में नहीं आती है कभी-कभी, तो आप क्या कर सकते हैं, आपको शॉर्टकट में बता रहा हूँ आपको कैसे, बाकी जिनको इंग्लिश आती है वो तो कर ही लेंगे, है ना। तो मैं आपकी बात कर रहा हूँ जिनको इंग्लिश में बिल्कुल भी पता नहीं है, तो आपको कैसे वर्ड को जो है वो कैसे कैप्चर करना है। जैसे यहाँ पे देखते हैं, अभी मैं आपके लिए ये पढ़ता हूँ, आप ध्यान से इसको देख लीजिएगा। सो मतलब जो हमने नीचे पढ़ा हुआ है उसको मैच करने की यहाँ पर कोशिश कर लीजिएगा, ठीक है। तो at about eight o'clock in the evening I entered the little town near the airport and made my way to the inn in which I had passed the first night of my holiday.
देखिए एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चंस भी साथ में दिखेंगे और जो है ये पैसेज भी साथ में दिखेगा, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है। I had chosen, I had chosen this particular inn at random. मैं आपको इससे भी दिखा देता हूँ कहाँ कहाँ मैं पढ़ रहा हूँ। But it had been comfortable and quiet as there was, there were few other guests. On my walking tour, हमने कहीं वॉकिंग टूर देखा था? हाँ जी, हमने यहाँ पर वॉकिंग टूर देखा था। तो आगे भी फिर देखना है थोड़ा सा क्या ये करेक्ट है, मतलब वॉकिंग टूर जो है यहाँ पे। आई हैड स्टॉप्ड, मतलब वो किसकी बात कर रहा है ऑथर, तो इसका मतलब किसकी बात कर रहा है ना वो, he is talking about the walking tour, because यहाँ पर देखिए on my walking tour I had stopped where my fancy dictated and lingered on in one place with no to please but oneself, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप कि he is talking about, the author is talking about what, he is talking about a walking tour. चलिए पहला क्वेश्चन हो गया, इसका जो आंसर आएगा वो वॉकिंग टूर आएगा। अच्छा, अब अभी क्वेश्चन नंबर टू के लिए हम चलते हैं, मतलब पैसेज को हम आगे कंटिन्यू रीड करेंगे। I had experienced no difficulty anywhere in finding accommodation. आपने ये, हमने ये भी पढ़ा था क्वेश्चन में कि the author did not make arrangements advance for, because यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ऑथर ने, यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ऑथर ने कोई अरेंजमेंट्स क्यों नहीं बनाई थी एडवांस में, तो उसके लिए वो रीज़न पूछ रहा है यहाँ पे कि क्यों नहीं, मतलब उसने क्यों नहीं अरेंजमेंट्स की थी पहले ही उसकी लास्ट नाइट के लिए, बिकॉज हमने ऊपर देखा he had found no difficulty. अगर आपको अभी भी समझ नहीं आता तो मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आई हैड एक्सपीरियंस्ड, कौन बोल रहा है, आई कौन है यहाँ पे, I is the author here, right. So he, he is talking about himself. Author जो है खुद के बारे में बात कर रहा है और क्या कह रहा है, experienced no difficulty anywhere in finding accommodation. So इसलिए it had never entered my head that it be sensible to make arrangements for the advance for my last night. तो यहाँ पर क्या है, इसीलिए उसने अरेंजमेंट्स नहीं बनाई थी। वो ये कहता है कि मतलब ये मेरे दिमाग में कभी नहीं आया कि ये जो अरेंजमेंट्स हैं मुझे करनी चाहिए, क्योंकि उसको लग रहा था कि he has no difficulty in finding the accommodation. मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि देखिए यहाँ पे he had found no difficulty anywhere in finding the accommodation.
अभी हम थोड़ा सा इसको रिवाइज़ करते हैं कि हमने किस तरह से मतलब पैसेज को पढ़ना है और किस तरह से आंसर्स देने हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्वेश्चंस पढ़ने हैं, ठीक है, क्वेश्चंस जो नीचे दिए होंगे। और एक बेनिफिट क्या होगा आपका यहाँ पे, ये भी याद रखना है कि आपको जो क्वेश्चंस होंगे वो आपको पैसेज के साथ में ही दिखेंगे, क्योंकि अब यहाँ पर स्क्रीन में दिखाना पॉसिबल नहीं था, इसलिए मुझे ऊपर नीचे ये करना पड़ा था, नहीं तो आपको वहाँ पे क्वेश्चंस भी साथ में होंगे और पैसेज भी। और ये जो है ये एक बेनिफिट होगा, राइट। तीसरी बात, उसके बाद जैसे ही आपने वो पढ़ा, फिर आपने वो वर्ड्स जो हैं टारगेट करने हैं, वर्ड्स या सेंटेंसेस कहीं पे दिखे। देखिए कभी-कभी क्या होता है, नॉट में आता है question, which of the following is not correct according to the passage, तो वहाँ पे क्या करना होता है, वहाँ पे भी वही आपको सेंटेंस, जैसे अगर यहाँ पर he had found difficulty somewhere in the in finding the accommodation, अगर यहाँ पर इस तरह से होता he had found some difficulty and somewhere in finding accommodation, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना था आपको, यहाँ पर जब आप यहाँ पे जाते ऊपर तो आप देखते तो ये तो यार इस तरह से है कि नो डिफ़िकल्टी, यहाँ पे तो बता रहा है he had found some difficulty, ये तो खतरा है, तो इसलिए आपने क्या करना था, ये इनकरेक्ट हो जाता। लेकिन यहाँ पर क्या था, यहाँ पर simply found no difficulty anywhere और ऊपर भी फाउंड नो डिफ़िकल्टी था। ओके, तो सो फाइनली हमारा कौन कौन सा आर्टिकल्स कंप्लीट हो गया, सिनोनिम्स कंप्लीट हो गया, एंटोनिम्स हमारा कंप्लीट हो गया है, प्रीपोजिशंस कंप्लीट हो गया, हमारा वर्ब्स जो है कंप्लीट हो गया है, डिटरमाइनर्स हमारा कंप्लीट हो गया है, स्पेलिंग्स हमारा कंप्लीट हो गया है, और रीडिंग कंप्रीहेंशन भी आज मैंने आपको समझा दिया आपको किस तरह से करना है। हालांकि आपको इसका जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थोड़ी सी, अ, लेकिन तरीका जो है मुझे आई एम श्योर कि वहाँ पर जो है एग्ज़ाम में इसी तरह से आएगा और आपने जो है बहुत मतलब उतना डिफ़िकल्ट नहीं आएगा पैसेज जो कि मतलब यूपीएससी वगैरह लेवल में आता है या फिर इस तरह से वहाँ पे नहीं आएगा। सीजीएल लेवल वगैरह सीएचएसएल लेवल इतना भी डिफ़िकल्ट नहीं आएगा, वहाँ पर ऐसे ही आएंगे। तो आपने इस तरह के जो है पैसेजेस सॉल्व करने हैं, आपके पास जो है बुक्स वगैरह से सॉल्व करने हैं आपने, ठीक है। तो आज हमारा इतना सा सिलेबस कंप्लीट हो गया है। अब हमारे पास सिर्फ बचता है सेंटेंसेस, उसको हम कितने पार्ट्स में करेंगे, उसको हम करेंगे दो पार्ट्स में। तो फाइनली हमारा जो सिलेबस है कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको पता है इंग्लिश ट्वेंटी मार्क्स का है, तो ट्वेंटी मार्क्स का आप कर सकते हैं ट्वेंटी में से, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, अच्छी रखेंगे तो। ओके, अब बात करते हैं, अच्छा ठीक है, तो अभी क्या करना आप, you just have to practice a lot and exam की डेट्स आ चुकी हैं। So all the best for your preparation. Thank you so much for watching. I will see you in the next sentence videos.